Hello students, welcome to the live session, शुरू करें आज का live session, सब लोग आगे, MCQs बिसक्स करेंगे 21st April में, जो भी हमने आज सुबह में current affairs डिसक्स किया, उसके हम MCQs देखने वाले हैं, शुरू करते हैं, आज के questions से सबको आने दो, views अपडेट नहीं होते हैं, YouTube के साथ कुछ गडबर लग रही है, तो भाई सबसे पहले तो यार हर बार की तरह इस बार भी, telegram channel join करना है, आपको अगर आपने नहीं किया है, तो फटा-फट से join करो, ये नाम है, वेल अकेडमी, current affairs आप लिखोगे, आपको मिल जाएगा, ये नेम है, और इसको join करो, PDF सारी चीज़े यहाँ पर आपको मिल जाएगी, इसको join करने पर, ठीक है, ज़्यादा time waste नहीं करेंगे, इसको शुडू करेंगे, current affairs को, लेकिन ये offer जो है, courses पर 30 April तक ही है, इसके बाद ये खतम हो जाएगी, तो भाई, अगर enroll करना चाहते हो, तो जल्ली से enroll कर लो, ठीक है, अब शुरू करते हैं, भाई, आप मेंसे जो भी आये है, और पहली बार visit कर रहे हो, तो चैनल को subscribe कर लेना, और bell icon press कर देना, ताकि notification हमारे videos का आपको daily basis पे, दो बार मिल जाएगा, दिन में दो बार live session कंड़क कर रहा हूँ, और हाँ, आप लोगों से एक suggestion चाहिए, क्योंके मैं 2-3 दिन के बाद, इस live session की जो timing है, शाम की, उसको मैं change करने वाला हूँ, मैं सोच रहा हूँ, 5.15 को हम live session कंड़क करे, जैसा कि आप लोग सब जानते हो कि रमजान मंत अप्रोच कर रहा है, तो मुझे बहुत सारी चीज़े देखनी पड़ती है, ठीक है ना, so I think आपको, मैं ये time बता दूँगा, ठीक है, voice break कर रही है, मेरे साब से तो voice break नहीं करनी चाहिए, सारी चीज़े clear होनी चाहिए, भाई निरजबा एक काम करो, आप refresh क चलो या फिर हो सकता है, internet का issue हो, voice clear है ना, सारी चीज़े, तो भाई timing का क्या क्या कर देंगे, चलेगा ना, 5 बजे का नहीं, 5 15 से 5 30 का हम time change कर देंगे, साड़े 5 बजे live session रखेंगे, ताकि क्या दिक्कत नहीं आएगी, तो चलो, अब शुडू करते है, name the union cultural minister who has launched national list of intangible cultural heritage in April 20, यहाँ पे कौंसे minister ने यहाँ पे national list of intangible cultural heritage launch किया हुए, नितिन गटगरी, हर्स, हर्सिमृत कोर बदल, प्रलाद सिंह पतेल, नरेंदर सिंह तूमर, नाम विलास, राम विलास, पस्वन, okay, प्रलाद सिंह पतेल, okay, तो आगे बढ़ते है, find the Indian ministry which was, which has formulated, color codes, red, orange, green zone for lockdown, कौंसी ministry ने यहाँ पे lockdown के लिए अलग-अलग zones वगरा यहाँ पे desert किये है, heavy industries, statistics, health and family welfare and science and technology, चलो बताओ, क्या आएगा, fifth आएगा, health and family welfare, बहुत ही simple साय, name the first Indian state which carried out the rapid testing for COVID-19, rapid testing किसने यहाँ पे conduct किया है, चलो बताओ, rapid testing यहाँ पे conduct किया है, चलो बताओ, rapid testing यहाँ पे conduct कि अच्छा, आप लोगों में से बहुत सारा, मतब एक student ने कल comment किया था, कि मैं फटापट सायसा टिक ना कर दूँ, इसके पीछे का explanation दूँ, तो बाई, जिनको ऐसा लगता है इसका explanation, तो आप सुबह का session attend करो, उसमें पूरा detail में हम explain करते हैं, वैसे इस PDF में भी answers available है, चीक ह guarantee fund for micro unit scheme, यहाँ पे कितना यहाँ पे revised loss coverage है, 45, 75, 60, 25 and 50 percentage, चलो बताओ, इसको यहाँ पे बढ़ा दिया था न, loss coverage को, कितना बढ़ाया था है, यहाँ पे 50 percentage पहले था, अब इसको कर दिया है, 75 percentage है न, okay, next, what is the amount of fund released to states and union territories under Mahatma Gandhi national rural developed employment guarantee scheme, यहाँ पे employment guarantee scheme में यहाँ पे fund कितना release किया है, 10,000 crores, 3,500, 4,100, 7,300, 8,400, okay, 7,300 crores का यहाँ पे fund release किया है, South Korean President Moon Jae-in's party wins election amid COVID-19 pandemic, he belongs to which party, कौन सी party को बिलॉग करते थे, Democratic Republic, Labour Party, People Party, Justice Party, चलो बताओ, Democratic Party को बिलॉग करते थे, okay, चलो, next, the Equitas Small Finance Bank, SFB has launched self-fixed deposit and self-saving accounts to expand its digital banking service recently, digital banking service को यहाँ पे expand करने के लिए, यहाँ नहीं launch किया है, headquarters SFB के कहाँ पे है, Mumbai, New Delhi, Jaipur, Chennai, Bangalore, कहाँ पे है, okay, answer बताओ, Chennai, okay, next, what is the amount for which RBI announced to conduct auction for targeted long term repo operation 2.0, यहाँ पे, कितना, यहाँ पे amount RBI ने announced किया है, 40,000, 10,000, 20,000, 50,000, 25,000, बताओ, चलो, 25,000 है, 25,000 crores का यहाँ पे, क्या किया है, इन्होंने, auction किया हुआ है, okay, आगे बढ़ते, what is the business confidence index for the fourth quarter of FY20 as per National Council for Applied Economic Research, 112th Business Expectation Survey, बाई, कितना था यहाँ पे, 85.9, 111 percentage, 98.6, 77.3 percentage, 101.5 percentage, चलो, बताओ, 77.3 percentage था, ठीक है न, fourth quarter में, जो कि यहाँ पे कितना कम हो है, 30 percentage कम हो आया, अच्छा, पहले कितना था, 77.3 percentage तो अभी है, बाई, पहले कितना था, नहीं, 101.5 percentage, नहीं है, यह कम हो गया, अभी कि बात चल रहे है, fourth quarter की, third quarter में, यह कितना था, third quarter में, यह था, 111.2 percentage, ठीक है न, यह 30 percentage down गया, और अभी कितना है, 77.3 percentage, what is the S&P Global Ratings revised growth forecast of India for the FY 2021, 1.2, 2.7, 2.4 to 1.8, कितना हैगा, 1.8 percentage, okay, perfect. चलो, बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ो. Union Finance Minister Nirmala Sitaram has attended 101 Development Committee Plenary Meeting of World Bank IMF recently, what, where is the headquarter of IMF located, IMF के headquarters कहाँ पे, Geneva, Switzerland, Vina, Australia, Paris, France, Washington DC, US, New Delhi, India. चो भाई कहाँ थे, अब डिस्कूस किया हुआ है, International Monetary Fund का, नहीं, Geneva में नहीं है भाई, पैरिस भी नहीं है, वाशिंग्टन में है ना, वाशिंग्टन DC, US, पैरिस नहीं है, पैरिस नहीं है, गल्ती है, गल्ती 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 है. Okay, next आगे बढ़ते है, the 44th session of UNESCO's World Heritage Committee 2020, which was scheduled at Fusoo, is postponed. The Fusoo is the city in which country, भाई देखो, आपको जो confusion पैरिस का हुआ न, वो UNESCO के Headquarters है, पैरिस में किसके Headquarters है, UNESCO के Headquarters है, ठीक है, भाई, IMF के Headquarters तो वाशिंग्टन में ही है, और ये Fusoo City कहां पे आया है, वो चाइना में हाया हुआ है, चाइना is the right answer, okay, आगे बढ़ते हैं. Name the Indian, Name the Indian Multinational Motor Company, which has acquired 122-year-old iconic British company, Norton Motorcycle Limited for rupees 153 crores, 153 crores में यहां पे कांसी Motor Company को, यहां पे इनो न, Motorcycle Company को, Norton को करीदा है, भाई, किसने करीदा है, TVS ने करीदा है, na, TVS का full form आपको पता ही होगा, है na, देख ले न, एक बार explanation में, बहुर्ट difficult, भाई, okay, आगे बढ़ते हैं यहां पे, Name the Indian Movie Producer and Distributor Company, which has done first of its kind all share merger with Hollywood's STX Entertainment, भाई, कांसी कंपनी ने यहां पे, Merge किया हुआ है, चलो भाई, ए भाई, DRD हो कौन बोला, अच्छा, उपर का अंसर भूल गए, Ritesh, Eros International आएगा na, Eros International, okay, 15 का आपने answer दिया है गलती से, the Indian organization has developed automatic mist based sanitizers dispensing unit and UV sanitizing box and hand held UV device recently, तो भाई, कौन से Indian organization ने बनाया तो भी answer में मिल गए, defense research and development organization, DRD हो ने यह चीज की होई थी, which of the following is India's second institute which decodes entire genome sequence of coronavirus, भाई, first national institute of virology था, second कौन सा है, Rajiv Gandhi, Kalam institute, national center for cell science, Gujarat biotechnology research center, center for DNA fingerprint and diagnostics, तो भाई, Gujarat biotechnology research center है, ठीक है ना, ओके, next बात करते है, which command of Indian Navy has developed air evacuation pod for COVID-19 patients, भाई, COVID-19 के patients के लिए, यहाँ पे कौन से command Indian Navy के इसने developed किया हुआ है, चलो, बताओ, Southern command ने किया हुआ है, यह हमने, आगे बात करते है, the team of researchers of which institute has developed a portable compact, solid state sensor to identify the heavy metal ions in water, भाई, किसने, कौन से institute के researchers ने यह चीज़ के हुई है, तो बिरबल सानी, अगारकर research, center for nano and soft matter, Aria Bata and Bose institute, भाई, कौन है गा, center for nano and soft matter science, CENS, Bangalore, उन्होंने यहाँ पे यह चीज़ के हुई है, Lewis Sepulveda, Calvacura, the writer and author passed away recently belongs to which country, कौन से country को बिलॉंग करते है, Lewis Sepulveda, जो की writer भी और author भी थे, ठीक है, बताओ, कौन से country को, इनके नाम के यह आगे है, मतब, चेलियन था ना, ओके, नाम से यह पता चाल जादा था, चेलियन author यहाँ पे सुबह में हमने पढ़ा था, ओके, next, the theme of World Heritage Day 2020 is shared culture, shared heritage and shared responsibility, when was World Heritage Day celebrated annually, कब celebrate किया गया, तो भाई, April 18 को celebrate किया गया, है, आप लोगों से answer मिल गया, okay, so, आज के MCQs थोड़े कम थे, इतने भी ज्यादा नहीं थे, चलो, तो अभी recently यहाँ पे कुछ अजीव होआ था, जिसके उपर से questions यहाँ पे बनते हैं, शायद आपको पता हो, भाई, आपने अगर अभी recently एक news में सुना होगा, कि Switzerland के कौन से, कौन से mountain पे या फिर कौन से से पिक पे, इंडिया का जो flag है, उसको वो किया गया था, मलब project किया गया था, भाई, वो जो mountain का नाम, आपको पता है, चलो बहुत ही simple है, इतना ज्यादा difficult नहीं है, mountain का नाम क्या था, कोई मुझे बता दो, फटा-फट से, चलो जली बताओ, anyone fast, चलो, नहीं, elves, elves mountain का नाम नहीं है, elves मतलब Swiss, elves मतलब वहाँ के किसी एक mountain, लेकिन उस particular mountain का नाम है, आपको पता हो दो, तो matterhorn, उसका नाम है, ठीक है, matterhorn, जहाँ पर यह project किया गया था, क्या आप चाहते हो, इसके उपर में थोड़ा साथ detail में video बनाओ, matterhorn, mountain के उपर projection क्यों किया गया था, और अभी तक क्या क्या है, इसके बारे में details अगर आपको चाहिए, तो मुझे जरूर सा बताना, ठीक है तो हम इस आप वीडियो बना लेंगे, उसके बाद यहाँ पे, name the person who discovered first human coronavirus, किस person ने first human coronavirus को यहाँ पे discover किया हुआ है, तो उसके बारे में बता देता हूँ, चलो, लेकिन उससे पहले और भी questions है, capital and currency of South Korea, capital and currency of South Korea, जो recently यहाँ पे election वगरा की news थी न, तो उसमें यहाँ पे capital क् और currency क्या थी, चलो बताओ, capital मदब क्या है, थी नहीं, है, South Korea का currency and capital, जली, fast, तो बाई, capital तो आपको पता चल गया होगा, पता है, सबको, see all है, लेकिन currency क्या है, fast, currency won है, ठीक है न, South Korea की currency won है, capital and currency of child, child की capital and currency क्या है, चलो, child की capital currency बताओ, चलो, child की capital currency, fast, नहीं, पता, संतियागो capital है और currency पेशो है, ठीक है, संतियागो, अभी answer आपको पता चली जाएगा, present chairman of DRD, उनका नाम क्या है, present chairman of DRD, उनका नाम क्या है, I think यह आपको आना चाहिए, यह answer तो आना चाहिए, कितनी बार हम पड़े है, चलो, जली से बताओ, बहुत simple है, इतना ज्यादा difficult और complex question भी नहीं है, सथीश Reddy, उनका नाम है, ठीक है, रहें, राजनाथ सिंग नहीं है, चलो, यह रहे questions, तो Matterhorn mountain was located in which country, तो Switzerland में located है, क्योंकि यहाँ पर अभी projection किया है, यह नोने, tricolour on the famous mountain, of, famous Matterhorn mountain in Swiss Alps, अभी यह mountain के कुछ और खासियते भी है, वो हम देखेंगे, नेम the country which has become the first dark sky place by international dark sky association, तो भाई, कौन सी country यहाँ पर पहले dark sky place बनी है, new, यह dark sky place है, भाई, वो, ठीक है, और उसके बाद, नेम the person who has discovered first human coronavirus, तो first human coronavirus discovered, किसने कहा है, जून अलमेडा, उन्होंने यहाँ पर first human coronavirus को discover किया हुआ है, network issues, what is the capital and currency of South Korea, हमने discuss कर लिया, capital and currency of Chile, तो Santiago and currency peso, Sarishka Tiger Reserve is in which Indian state, तो भाई, राजस्तान में Sarishka Tiger Reserve, और President Chairman of DRDO, Satish Reddy है, So, सबको answer मिल गए, समझ में आया, session 20 answer आज से regular current affairs के, बाकिन दूसरे भी questions से, So, I hope आज का session आपको समझ में आयोगा, short and sweet, 15 minute के करीब हमने session को कर लिया है, और भाई, जो भी doubts है, तो भाई, PDF आपको मिलेगी, लेकिन telegram join करना, इसके में देखो, आप explanation यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, यह explanation है, हरी cancer का explanation है, और यह जो PDF है, वो आपको इस telegram पर मिलेगी, join करना चाते हो, तो जली से telegram join कर लो, यहाँ पर आपको इस तरह से search करना है, इसको आप join कर सकते हो, बाखी, आप अगर aptitude courses में join करना चाते हो, तो यह courses है, जिसको आप यहाँ पर enroll कर सकते हो, यह जो offer है, 30 April तक है, बाद में यह offer, अभी यह offer बहुत कम टाइम के लिए, तो भाई, जली से enroll कर लो, ठीक है, अगर करना चाते हो, तो test series भी मिल जाएगी, क्या-क्या मिलेगा video course है, test series, test series तो भाई free मिलने वाली है, फिर chapter wise ebooks आपको मिल जाएगी, और सारे shortcut strics आपको videos के अंदर explain किये हुए है, तो reasoning में 150 videos है, और जो aptitude का course है, उसमें 180 प्लस जितने videos है, ठीक है भाई, दोनों में G-Triven online की facility है, आप description में link दी भी है, चेक कर सकते हो, so I hope session आपको समझ में आ गया होगा, मिलते हैं next session में, कल सुबब 12 बजे, तब तक के लिए, goodbye and take care.